हाय फ्रेंड्स, कैसे सब लोग? नमस्कार, स्वागत है आपका CONCEPT-RNA के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। आज हमारी जो ये क्लास है ये totally dedicated to the NORCET 2022 रहने वाली है। हम जो भी बातें आज ये करेंगे सब कुछ केवल आपका NORCET 2021 को ध्यान में रखकर किया जाएगा। आज हम इस क्लास के अंदर दो हमारी क्लास होनी है, आज और एक कल क्लास होगी। दो क्लासेस में पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड। बेसिकली तो कम्युनिटी बहुत बड़ी है, आप सब लोगों ने इसे डिटेल में पढ़ा होगा, कुछ लोग पढ़ रहे होंगे, लेकिन हम इनमें से वो पॉइंट आपको जरूर बताने का प्रयास करेंगे जो अति महत्वपूर्ण है। इसमें से वो पॉइंट मेरे इन दोनों क्लासों में बताए जाएंगे जहां से एग्जामिनर क्वेश्चन बनाने की पूर्ण संभावना रखता है। तो आप सभी लोग जो लोग NORCET की एग्जाम देने की तैयारी कर रहे हैं, पूर्ण तरीके से पढ़ चुके हैं, अपने क्विक रिव्यूज के हिसाब से आप इसे पढ़ सकते हैं। कोशिश करना है कि जो मैं पीपीटी पे लिखूं उसे आप रिटर्न करो, और जो ऑलरेडी तुम्हें पॉइंट मिलेंगे, हम क्वेश्चंस डील नहीं करेंगे, हम पॉइंट GOLDEN POINTS डील करेंगे, क्योंकि क्वेश्चन हम 10 से 12 ही अभी 20 के आसपास सॉल्व कर पाएंगे, हम पॉइंट्स ज्यादा सॉल्व कर पाएंगे। तो जो भी की पॉइंट्स है हमारे हैं वो इसे हम डील करेंगे। जो पॉइंट्स ऑलरेडी पीपीटी में लिखे मिलेंगे या आपको आपको नजर आएंगे सामने, वो तुम्हें क्लास के बाद हुबहू मिल जाएंगे। तो आपको जो मैं लिखूंगा वो आपको लिखना है, बाकी को ध्यानपूर्वक सुनते रहना और एक क्विक रिव्यूज के हिसाब से आपको लेना है। थोड़ी सी स्पीड तेज हो सकती है लेकिन आपको समझ में आएगा, इतना मेरा विश्वास है। क्लियर? इसके साथ हम क्वेश्चन सेशन को बोले तो इस गोल्डन पॉइंट सेशन को स्टार्ट करते हैं। थॉट ऑफ द डे के साथ में हम इसे प्रारंभ कर रहे हैं। आज की थॉट ऑफ द डे है, ध्यान से देखिएगा थॉट ऑफ द डे को। अभी तो असली मंजिल पाना बाकी है, अभी तो असली मंजिल पाना बाकी है, अभी तो इरादों का इम्तिहान बाकी है, अभी तो इरादों का इम्तिहान बाकी है, अभी तो मापी है मुट्ठी भर जमीन, अभी तो तोली है मुट्ठी भर जमीन, अभी तो तोलना बाकी है पूरे आसमान को। बोलना है कि इससे यह बात साबित होती है, एक मोटिवेशन हमें मिलता है कि अभी तो बहुत कुछ करना हमें बाकी है, अभी हमारे पास एक इतना समय है हमारे पास अभी भी है जिसमें हम बहुत कुछ कर सकते हैं और हमारे इरादों को एक नई ऊंचाई हम दे सकते हैं। हमारा एक ड्रीम जो है नर्सिंग ऑफिसर बनने का, उसे हम बेशक पूरा करना चाहेंगे। और अगर हम तुम इसी लगन और मेहनत से काम करते रहोगे, आपको ईश्वर जरूर इस मंजिल तक पहुंचाएगा। क्लियर? इसी कामना के साथ मैं इस सेशन को प्रारंभ करता हूं। चलिएगा, सबसे पहले आपका points. Good evening to all, सभी लोगों को गुड इवनिंग।
प्रिंस गुड इवनिंग, सभी लोग जल्दी से जुड़ जाएंगे, जल्दी से जुड़ जाएगा प्लीज, समय इतना नहीं है, थोड़ा जल्दी से जुड़ने का प्रयास करें। अपने साथी जो लोग हैं, जो लोग NORCET की तैयारी कर रहे हैं, उन्हें भी बोलिएगा जल्दी से वह क्लास का आनंद लेवें। चलेगा, बहुत बढ़िया, सभी लोग जल्दी से। आवाज क्लियर है? हम सेशन स्टार्ट कर सकते हैं? क्लास क्लियर है आपको? बिल्कुल वॉइस क्लियर आ रही है? आवाज, गुड इवनिंग टू ऑल, आवाज क्लियर है? ओके, चलिएगा। सबसे पहले तुम्हारा फर्स्ट GOLDEN पॉइंट आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है, ध्यानपूर्वक देखिएगा। यह एक हेल्थ की डेफिनेशन से बना हुआ GOLDEN पॉइंट है। WHO ने एक डेफिनेशन दी है, 1948 में डेफिनेशन दी थी। ये एग्जाम में दो से तीन बार रिपीट हो चुका है कि WHO के हिसाब से जो डेफिनेशन दी गई है उसमें कौन-कौन से ऐसे पॉइंट हैं जो महत्वपूर्ण होते हैं। तो याद रखिएगा, फिजिकल, मेंटल और सोशल केवल तीन ही डायमेंशन शामिल हैं। याद रखिएगा, इसमें स्पिरिचुअल डायमेंशन को शामिल नहीं किया गया है। कौन से डायमेंशन को? स्पिरिचुअल डायमेंशन को शामिल नहीं किया गया है। तो पहला पॉइंट याद रखिएगा, फिजिकल, मेंटल एंड सोशल, ये जो डायमेंशन होते हैं तुम्हारे, ये तीनों ही केवल शामिल होते हैं हेल्थ की डेफिनेशन में। क्लियर, याद रखिएगा। दूसरा, जो ब्लड होता है एचआईवी व्यक्ति का, उस ब्लड को याद रखिएगा, यहां पर दो पॉइंट बनते हैं। एक पॉइंट तो बनता है कि ब्लड को क्लीन करना, तो ये पांच परसेंटेज सोडियम हाइपोक्लोराइड सॉल्यूशन जाएगा। लेकिन अगर हम सरफेस को क्लीन करने, ब्लड को रिमूव करने की बात आए तो यहां फाइव नहीं टेन परसेंटेज जाएगा। क्लियर, दस परसेंटेज जाएगा। और अगर सरफेस को क्लीन करना हो, सरफेस को क्लीन करना हो तो जवाब जाएगा five percentage hypochlorite solution. Clear, अगर ब्लड को क्लीन करना है तो टेन परसेंटेज हाइपोक्लोराइड सॉल्यूशन, और अगर सरफेस को क्लीन करना है तो फाइव परसेंटेज आपका सॉल्यूशन चला जाएगा। क्लियर, तो जब भी एचआईवी का कोई ब्लड है, उस ब्लड को तुम्हें क्लीन करना होगा तो जवाब होगा टेन परसेंटेज हाइपोक्लोराइड सॉल्यूशन, और सरफेस को अगर क्लीन करना है तो फाइव परसेंटेज सॉल्यूशन चला जाएगा। क्लियर, इसके अलावा आपसे कुछ सवाल भी मैं पूछूंगा, ध्यान से सुनते रहिएगा। सेशन के बीच में मैं आपसे कुछ एमसीक्यू करूंगा ताकि तुमने कितना रिव्यू किया है याद रखिएगा। Clear, best method of disposal of hospital waste, जो हॉस्पिटल में वेस्ट बनता है उसे डिस्पोज करने का सबसे बढ़िया तरीका कौन सा होता है? तो याद रखिएगा इंसिनरेशन। इंसिनरेशन एक वह मेथड होता है जिसमें हम हाई डिग्री टेम्परेचर पर वेस्ट को कंबस्ट कर देते हैं, जला देते हैं। तो सबसे बढ़िया मेथड कौन सा होता है? जवाब देना है incineration is the best method. मतलब इंसिनरेशन एक सबसे बढ़िया मेथड होता है जिस मेथड के द्वारा हम क्या करते हैं, वेस्ट को डिस्पोज कर देते हैं। क्लियर, आगे देखिएगा, नेक्स्ट आपका point number five, next point, point number five आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है। एनाटॉमिकल वेस्ट जो होता है, सोइल्ड वेस्ट जो होता है, ये कैटेगरी के हिसाब से बांटा गया है। आपकी रेजिडेंशियल और डिस्कार्डेड ब्लड बैग्स आपके हैं। इसके अलावा एक्सपायर्ड और डिस्कार्डेड मेडिसिन होते हैं, साइटोटॉक्सिक वेस्ट है, और ऐसे सारे आइटम जो ब्लड से कनेक्टेड हैं, ये सब कौन सी कैटेगरी में जाएँगे, तो याद रखना है येलो कैटेगरी में। यह याद रखिएगा, येलो कैटेगरी जो होती है हमारी बायोमेडिकल वेस्ट में जो येलो कैटेगरी होती है उसमें कौन सा वेस्ट जाता है, तो याद रखना है जो भी ब्लड से संबंधित वेस्ट होता है, ब्लड से संबंधित जितना भी वेस्ट होता है वो येलो कैटेगरी में जाता है। इसके अंदर, इसके अलावा ब्लड के अलावा जो डिस्कार्डेड मेडिसिन है वो आजकल इसमें जा रही हैं, साइटोटॉक्सिक ड्रग को इसमें डाला गया है। अगर कैटेगरी की वाइज बात करूँ तो मैं कैटेगरी नंबर एक वेस्ट की, कैटेगरी नंबर दो वेस्ट की, कैटेगरी नंबर तीन जो वेस्ट की आती है, कैटेगरी नंबर पाँच वेस्ट की, कैटेगरी नंबर छह जो वेस्ट की होती है, और कैटेगरी नंबर दस, ये सारी कैटेगरियाँ इसमें डाली जाती हैं वेस्ट की कैटेगरी में। क्लियर? टोटल वेस्ट को दस कैटेगरी में बांटा गया है, आपने पढ़ा होगा। इन दस कैटेगरियों में से ये सारी कैटेगरी येलो वाले बैग में चली जाती हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। येलो में एक स्पेशल पॉइंट बता रहा हूं, याद रखिएगा, प्लेसेंटा, इसको जरूर माइंड में याद रखिएगा। एग्जामिनर जरूर सवाल बनाता है यहां से प्लेसेंटा के ऊपर, याद रखिएगा। प्लेसेंटा किसमें जाता है, आपको याद रखना होगा येलो बैग में। किसमें जाता है? येलो बैग में। क्लियर? इसके अलावा रबर के जितने भी आइटम होंगे वो सब किसमें जाएँगे? रेड में, याद रखिएगा। रबर के जितने भी आइटम होते हैं वो सब किसमें चले जाते हैं? रेड वाली कैटेगरी में। क्लियर? प्लेसेंटा बहुत बढ़िया, प्लेसेंटा येलो में जाएगा और जितने भी रेड वाले होते हैं वो सब किसमें चले जाएँगे? रबड़ वाले सारे आइटम सारे रेड में चले जाएँगे। क्लियर? आगे देखिएगा, नेक्स्ट आपकी नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, यह इम्यूनिटी वाले पॉइंट से लिया गया है तुम्हारे। हर्ड इम्यूनिटी, नाम सुना होगा आपने, हर्ड इम्यूनिटी। हर्ड इम्यूनिटी जो होता है, हर्ड इम्यूनिटी देखिएगा, हर्ड इम्यूनिटी का दूसरा नाम सोशल इम्यूनिटी इसी को बोलते हैं। इसी को बोला गया है population community immunity, population immunity या कम्युनिटी इम्यूनिटी, इसी को ही बोला गया है तुम्हारा। ये क्या होता है? ये रेजिस्टेंस होता है कम्युनिटी का किसी पर्टिकुलर डिजीज के लिए। मतलब एक तो मैं ऐसे बोलता हूं कि एक व्यक्ति की इम्यूनिटी, जैसे रमेश की इम्यूनिटी मोहन की इम्यूनिटी, तो ये एक व्यक्ति की इम्यूनिटी होती है। लेकिन जब मैं ऐसा बोलता हूं एक ग्रुप की इम्यूनिटी, एक छोटा ग्रुप है, पचास लोगों का समूह है, दस लोगों का समूह है, तो उसे मैं बोलता हूं हर्ड इम्यूनिटी। मतलब एक ग्रुप की इम्यूनिटी की जब बात आए, एक छोटे से समुदाय की जब बात आवे, तो हर्ड इम्यूनिटी उस शब्द को बोलते हैं। हर्ड इम्यूनिटी का बेसिक मतलब होता है एक रेजिस्टेंस पावर होना एक ग्रुप के अंदर, ताकि बीमारी ना फैले। यह क्या कहलाता है? Herd immunity. क्लियर? ये सवाल रायपुर एम्स में पूछा गया था, हर्ड इम्यूनिटी क्या होता है? तो तुम्हें बोलना है यह एक रेजिस्टेंस होता है किसी कम्युनिटी का, या तुम्हें ऐसे बोलना है इम्यूनोलॉजिकल बैरियर। यह परिभाषा भी होती है इसी की, immunological barrier, immunological barrier of a community, of a community to prevent, to prevent spread of disease, to prevent spread of disease, spread of disease, ताकि बीमारी को फैलने से रोका जा सके। क्लियर? याद रखिएगा। तो हर्ड इम्यूनिटी का मतलब कम्युनिटी की इम्यूनिटी, ग्रुप की इम्यूनिटी होती है, और यह एक इम्यूनोलॉजिकल बैरियर भी होता है। डायरेक्ट लाइन याद रखिएगा, इम्यूनोलॉजिकल बैरियर। क्लियर? यह हर्ड इम्यूनिटी कहलाता है। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा, point number seven. Point number seven बोलना चाहता है कि नॉन इन्फेक्शियस वेस्ट जो भी होते हैं, नॉन इन्फेक्शियस वेस्ट जो भी हैं तुम्हारे, non infectious waste like papers, wrappers of medicine, cover of fruit से कौन से में जाएंगे? तो जवाब होगा ब्लैक कलर में। कौन से में चले जाएंगे? ब्लैक। ब्लैक कलर का जो होता है बैग, उसमें ऐसे वाले वेस्ट जाते हैं जो होते हैं कैसे? नॉन इन्फेक्शियस, इसे साइटोटॉक्सिक भी बोलते हैं। इनके डब्बे पे ऐसा निशान होगा, सी का निशान मिलेगा तुम्हें। क्लियर? इसके अलावा नेक्स्ट देखिएगा, आपका ऑटोक्लेव के बारे में बात हो रही है। ऑटोक्लेव का तापमान कितना होता है? तो 121 डिग्री सेल्सियस, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। दूसरा, इसका प्रेशर कितना होता है? 15 एलबीएस पर इंच स्क्वायर प्रेशर। <coughs> अगर इसको मैं केजी सीएम स्क्वायर में बोलूं तो बोलूंगा 1.06 KG CM square pressure. Clear? ये दोनों प्रेशर है, 1.06 केजी सीएम स्क्वायर प्रेशर और 15 एलबीएस पर इंच स्क्वायर प्रेशर। ऑटोक्लेव का तापमान 121 डिग्री सेल्सियस, याद रखिएगा। ये कौन से स्टरलाइजेशन में आता है? ड्राई हीट स्टरलाइजेशन या वीट स्टरलाइजेशन? तो पानी के संपर्क में सीधे इंस्ट्रूमेंट आते हैं, तो मैं बोलूंगा यह वीट हीट स्टरलाइजेशन में आता है, वीट हीट स्टरलाइजेशन। क्लियर? ये भोपाल एम्स में पूछा गया था कि यह ऑटोक्लेव किसका एग्जाम्पल है, तुम्हारा जवाब होगा वीट हीट स्टरलाइजेशन का। क्लियर? चलिएगा नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, ये आइसबर्ग फिनोमिना से लिया गया है। आइसबर्ग फिनोमिना जो होता है, इस आइसबर्ग फिनोमिना में <coughs> हमारे पास में एक लाइन होती है, लाइन के उस लाइन को बोलते हैं लाइन ऑफ डिमार्केशन। लाइन के ऊपर वाला जो भाग होता है वह कहलाता है फ्लोटिंग टिप और लाइन के नीचे वाला भाग कहलाता है सबमर्ज्ड पोर्शन। फ्लोटिंग टिप क्या बताता है? तो जवाब होगा यह बताता है क्लिनिकल केसेस को, कौन से केसेस को? क्लिनिकल केसेस को, या डायग्नोस्ड केसेस को, या सिम्टोमेटिक केसेस को। क्लियर? मतलब जो दिखाई दे रहा है <coughs> डायग्नोस्ड केसेस बोल सकते हो या फिजिशियन सीन केस बोल सकते हो, जिनका हमें पता लग रहा है, जो हमें दिखाई दे रहे हैं, वो तुम्हारे आते हैं ऊपर वाले पोर्शन में, बोले तो फ्लोटिंग टिप में। इसके अलावा जो पोर्शन सबमर्ज्ड पोर्शन होता है, जो नीचे डूबा हुआ है, मतलब जो दिखाई नहीं दे रहा है, उसे तुम क्या बोलोगे? इसे लेटेंट बोल देते हैं, इन अपीयरेंट केसेस बोल देते हैं, प्री सिम्टोमेटिक केस बोलते हैं, मतलब सिम्टम से पहले की अवस्था बोलेंगे इसे, या अनडायग्नोस्ड केसेस बोल देते हैं, या कैरियर इसे कह देंगे, मतलब एक दिखाई दे रहा है वो ऊपर चला जाएगा, जो दिखाई नहीं दे रहा वो नीचे चला जाएगा। क्लियर है ये पॉइंट्स? चलिएगा नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, पॉइंट नंबर 11। पॉइंट नंबर 11 देखिएगा। पॉइंट नंबर 11 बोलना चाहता है तुम्हें कि इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है। इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है? किसी भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म का बॉडी में प्रवेश करने से लेकर पहला लक्षण आने तक का समय क्या कहलाता है? तो जवाब होगा इंक्यूबेशन पीरियड कहलाता है। क्या कहलाएगा? Incubation period. क्लियर? इसके अलावा ये लेवल ऑफ प्रिवेंशन से लिया गया है। किसी भी रिस्क फैक्टर को कम करना, decrease the risk factor, individual health education, decrease का मतलब यहां लिया गया है रिस्क फैक्टर को बनने से रोकना, क्लियर, प्रिवेंट करना, प्रिवेंट द रिस्क फैक्टर, मतलब रिस्क फैक्टर बने नहीं है, डिक्रीज का मतलब या बनने से लिया गया है, रिस्क फैक्टरों को बनने से रोकना, या इंडिविजुअल हेल्थ एजुकेशन देना, या मास एजुकेशन देना, लाइफ स्टाइल को मॉडिफाई करना, ये कौन से लेवल का प्रिवेंशन होगा? तो जवाब होगा प्राइमोर्डियल लेवल ऑफ प्रिवेंशन। कौन सा होगा? Primordial level of prevention. Most important topic Telegram मिल जाएगा क्या सर जी? बेटा बिल्कुल मिल जाएगा, अभी यहां पढ़ते रहिएगा। उसके बाद एक बार समझने के बाद जो तुम्हें पढ़ाया जा रहा है, मैंने बोला स्टार्टिंग में कि जो पढ़ाया जा रहा है वो तुम्हें मिल जाएगा, जो मैं लिख रहा हूं उसे तुम लिख लीजिएगा साथ में, बाकी जो मेरे द्वारा पढ़ाया जा रहा है जो इस स्लाइड में है वो तुम्हें मिल जाएगा। क्लियर? पीडीएफ भेज दी जाएगी तुम्हें चैनल के ऊपर। तो जो आपका रिस्क फैक्टर होता है, इसको बनने से रोकना, इंडिविजुअल एजुकेशन देना, मास एजुकेशन देना, ये सब किस में चला जाता है? तुम्हारे प्राइमोर्डियल लेवल ऑफ प्रिवेंशन। जो सबसे पहला प्रिवेंशन होता है, रिस्क फैक्टर अनुपस्थित होते हैं प्राइमोर्डियल प्रिवेंशन में, याद रखिएगा। क्लियर? रिस्क फैक्टर अनुपस्थित है तो प्राइमोर्डियल, बहुत बढ़िया, गुड्डू श्रीसिया ने बहुत अच्छा जवाब दिया है। और रिस्क फैक्टर अगर प्रेजेंट है तो प्राइमरी लेवल ऑफ प्रिवेंशन चला जाएगा। क्लियर? आगे देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, आपका टॉपिक नंबर थर्टीन है, इसको देखिएगा। एंटीटॉक्सिन, एंटीसीरा, एंटीटिटनस सीरम, ये हमें कौन सी प्रकार की, या आईवी इम्यूनोग्लोबुलिन्स, ये आईवी है, आईवी इंट्रावीनस इम्यूनोग्लोबुलिन्स जो हम देते हैं, ये कौन सी इम्यूनिटी प्रदान करती हैं? तो याद रखिएगा, जब कभी भी हम इनकी बात करते हैं जिसमें हम एंटीटॉक्सिन, एंटीसीरा दे रहे हैं, ये वैक्सीन नहीं होती है, ये सब हमें क्या देती है? पैसिव वाली। कौन सी देती है? पैसिव एक्वायर्ड इम्यूनिटी। कौन सी देते हैं? Passive acquired immunity. Passive acquired immunity, artificial, artificial और एक्वायर्ड दो प्रकार हमारी जो इम्यूनिटियां होती हैं, इम्यूनिटी को हम बांटते हैं दो श्रेणियों में, एक इनेट इम्यूनिटी होती है और एक्वायर्ड होती है। एक्वायर्ड के दो भाग होते हैं, एक्टिव और पैसिव, और दोनों में एक आता है आर्टिफिशियल इम्यूनिटी और एक आता है नेचुरल इम्यूनिटी। है तो ये आर्टिफिशियल ही, लेकिन आर्टिफिशियल में भी कौन सा आर्टिफिशियल पैसिव वाली है। Clear? Artificial passive acquired immunity का भाग होगा, जिसमें हम रेडीमेड एंटीबॉडी देते हैं मनुष्य के शरीर के अंदर। क्लियर? नेक्स्ट देखिएगा आप, यह भी तुम्हारे लेवल ऑफ प्रिवेंशन से लिया गया है। यहां मैंने वो सारे एग्जाम्पल दिए हैं जो प्राइमरी प्रिवेंशन में इंपॉर्टेंट होते हैं। इनको एक बार आप बहुत धीरे धीरे तरीके से मैं बोल रहा हूं, सुनते रहिएगा। Remove the possibilities of disease occurrence, बीमारी की संभावनाओं को घटाना, रिस्क फैक्टरों को घटाना प्राइमोर्डियल, बीमारी की संभावनाओं को घटाना किसमें चला जाएगा? प्राइमरी प्रिवेंशन में। क्लियर? इसके अलावा हेल्थ प्रमोशन प्राइमरी में जाएगा, इसमें एनवायरमेंटल मॉडिफिकेशन हो सकता है, न्यूट्रिशनल इंटरवेंशन हो सकता है, लाइफ स्टाइल बिहेवियर को चेंज करना हो सकता है, स्पेसिफिक प्रोटेक्शन में इम्यूनाइजेशन हो सकता है, आइसोलेशन ऑफ कम्युनिकेबल डिजीज हो सकता है बिना ट्रीटमेंट के, कॉन्ट्रासेप्टिव उसमें हो सकता है, पीपी किट पहनना हो सकता है, आइसोलेशन इन कम्युनिकेबल डिजीज, ये जस्ट पहले अभी आया है ये वाला सेम, क्वारंटाइन होना विदाउट ट्रीटमेंट के, क्वारंटाइन विदाउट ट्रीटमेंट इसमें चला जाएगा। इसके अलावा प्रोफाइलैक्सिस आ जाएगा, सीट बेल्ट पहनना इसमें चला जाता है, इसके अलावा हेलमेट पहनना चला जाता है। ये सब कुछ एग्जाम्पल प्राइमरी प्रिवेंशन के हैं। ये वो सारे एग्जाम्पल मैंने तुम्हारे सामने दिए हैं जो एग्जामिनर के नजर में होते हैं, याद रखिएगा। इन सभी पे से सवाल बने हुए हैं, ये एग्जाम्पल है जो प्राइमरी लेवल ऑफ प्रिवेंशन में आते हैं। क्लियर?
ऑल वैक्सीन, बिल्कुल बेटा बीसीजी वैक्सीन को एक्सेप्ट करते हैं और कॉन्ट्रासेप्टिव मेथडों में हम जब बीसीजी की वैक्सीन को ब्लैडर कैंसर में काम में ले रहे हैं तो ये सेकेंडरी प्रिवेंशन में जाता है। क्लियर? नॉर्मली ये इसी में जाएगा। क्लियर? आगे देखिएगा, बारहवें नंबर का क्वेश्चन दोबारा से प्लीज। बारहवें नंबर का पॉइंट क्या था देखिएगा, अभी बताते हैं बेटा। बारहवें नंबर का पॉइंट तुम्हारा बोल रहा है डिक्रीज रिस्क फैक्टर, ये प्राइमोर्डियल प्रिवेंशन की बात हो रही है, रिस्क फैक्टरों को कम करना, इसके अलावा इंडिविजुअल हेल्थ एजुकेशन देना, इसके अलावा मास एजुकेशन देना, लाइफ स्टाइल को मॉडिफाई करना, और ये सब चीजें प्राइमोर्डियल प्रिवेंशन का भाग होती हैं। हैंड वॉश करना प्राइमरी लेवल प्रिवेंशन में जाता है। मोहम्मद जी ये प्राइमरी लेवल का प्रिवेंशन का भाग है। Clear? National health programme secondary में जाते हैं। आगे देखिएगा, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, लेकिन मैंने वो एग्जाम्पल तुम्हारे सामने रखे हैं जो कि एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है। क्लियर? आगे देखिएगा, ये मैं सब बातें कर रहा हूं तुम्हारे सामने टर्सरी प्रिवेंशन में, कि टर्सरी प्रिवेंशन में क्या-क्या शामिल होगा और सेकेंडरी प्रिवेंशन में क्या-क्या शामिल होगा, इन दोनों को भी देखिएगा। सबसे पहले मैं सेकेंडरी की बात कर रहा हूं कि सेकेंडरी प्रिवेंशन में क्या-क्या शामिल होगा। प्राइमोर्डियल की बात कर लिए, प्राइमरी की बात कर ली, फिर एक छोटा सा मैं रिव्यूज दूंगा जिसमें दोनों को मैं आराम से तुम्हें समझाऊंगा। क्लियर? स्क्रीनिंग टेस्ट करना, ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन करना, टेस्टिकुलर सेल्फ एग्जामिनेशन करना, पैप स्मीयर करना, अर्ली डायग्नोसिस करना, लाइक स्पुटम टेस्ट है, मल्टी ड्रग थेरेपी देना है, डोट थेरेपी देना है, ये जो सारी चीजें हैं वो सब किसका भाग होती हैं? सेकेंडरी प्रिवेंशन का, जिसमें ट्रीटमेंट भी कर रहे हैं और स्क्रीनिंग टेस्ट भी कर रहे होते हैं। ये सब किसमें चला जाएगा? सेकेंडरी में। फिर लास्ट होता है टर्सरी वाला। टर्सरी प्रिवेंशन में क्या करते हैं, इसमें हम लेट पैथोजेनेसिस फेज में कर रहे होते हैं, और एक होता है डिसेबिलिटी लिमिटेशन और दूसरा होता है रिहेबिलिटेशन। ये दोनों किसमें चले जाते हैं तुम्हारे टर्सरी में। इसके अलावा जो कॉम्प्लिकेशंस होते हैं उन कॉम्प्लिकेशंस को कम करना भी किसमें चला जाता है तुम्हारा, तो याद रखना यह भी तुम्हारा टर्सरी प्रिवेंशन का भाग ही होता है। Clear? Cataract surgery, cataract surgery secondary level में चली जाती है। क्लियर? ये माइनर सर्जरी है, कैटरैक्ट सर्जरी करवाना है, टूथ एक्सट्रैक्शन करवाना है, डेंटल फिलिंग करवाना है, ये सब सेकेंडरी में चले जाता है। अब आप इन चारों को एक सिंपल तरीके से याद रखना, अपनी खोपड़ी में याद रखना है नॉर्सेट के लिए। नमस्कार गुरुजी, संजय अलवर से नमस्कार बेटा। आप सुनो, सबसे पहले देखिएगा प्राइमोर्डियल लेवल ऑफ प्रिवेंशन, बिल्कुल ध्यानपूर्वक सुनना। प्राइमोर्डियल लेवल ऑफ प्रिवेंशन, बीमारी नहीं हुई है, रिस्क फैक्टर भी नहीं है, और हमारा उद्देश्य है रिस्क फैक्टरों को बनने से रोकना। रिस्क फैक्टर बनने से रोकने के लिए जो कुछ भी करेंगे वो सब किसमें चला जाएगा? प्राइमोर्डियल में। दूसरा, रिस्क फैक्टर उपस्थित है, बीमारी नहीं हुई है, हमारा उद्देश्य है बीमारी को बनने से रोकना, प्राइमरी लेवल ऑफ प्रिवेंशन। बीमारी हो चुकी है, बीमारी को अपनी प्रारंभिक अवस्था में रोकना, बीमारी से बनने वाले कॉम्प्लिकेशन को रोकना सेकेंडरी प्रिवेंशन में चला जाएगा। टर्सरी प्रिवेंशन, बीमारी अंतिम चरणों में है और बीमारी को के बाद बनने वाले कॉम्प्लिकेशन की संख्याओं को कम करना, उनके दुष्प्रभावों को कम करना टर्सरी लेवल का प्रिवेंशन कहलाता है। इस श्रेणी में इन्हें बांटा गया है। क्लियर? तो ये लेवल ऑफ प्रिवेंशन होते हैं, मोस्टली प्रीमोर्डियल, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी लेवल ऑफ प्रिवेंशन। आगे देखिएगा नेक्स्ट, यहां पर भी कुछ सर्जरियों का नाम दिया गया है, जैसे सर्जिकल ट्रीटमेंट है, पैलेटिव सर्जरियां है, ये सब टर्सरी में जाती हैं, पैलेटिव सर्जरियां टर्सरी में जाएंगी। कुछ पॉइंट वैक्सीनेशन से लिए गए हैं, देखिएगा। पहली वैक्सीन कौन सी वैक्सीन खोजी गई? जवाब होगा स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन। किसने खोजी थी? तो जवाब होगा एडवर्ड जेनर ने। कब खोजी थी? सत्रह सौ छियानवे में। कब खोजी थी? सन सत्रह सौ छियानवे में। ये वैक्सीन सत्रह सौ छियानवे में खोजी गई थी। क्लियर? सत्रह सौ छियानवे में एडवर्ड जेनर के द्वारा ये वैक्सीन खोजी गई थी। क्लियर? किसमें खोजी गई थी? तो जवाब देना है काउ पॉक्स में। किस वायरस से खोजी गई थी? वैक्सीनिया वायरस से। तो ये वैक्सीन कैसी थी? लाइव वैक्सीन थी। ये पहली वैक्सीन है। क्लियर? सन सत्रह सौ छियानवे में, बिल्कुल सत्रह सौ छियानवे में खोजी गई थी। इसके बाद देखिएगा नेक्स्ट, <clears throat> बीसीजी की और टाइफॉइड की वैक्सीन दोनों बैक्टीरियल लाइव वैक्सीन होती हैं। बैक्टीरियल लाइव वैक्सीन होती हैं दोनों। एक ट्रिक भी मैं बताता हूं उसके लिए, बेटा बहुत तेज। क्लियर? बेटे का मतलब बैक्टीरियल लाइव वैक्सीन, बहुत तेज में बीसीजी और टाइफॉइड ओरल वैक्सीन आती है। क्लियर? तो सत्रह सौ बहत्तर नहीं गुड़िया, सत्रह सौ छियानवे, सत्रह सौ छियानवे में यह एडवर्ड जेनर के द्वारा खोजी गई थी। आगे देखिएगा पॉइंट नंबर ट्वेंटी, ये लाइव वैक्सीनों का और किल्ड वैक्सीनों का एग्जांपल तुम्हारे सामने मैं दे रहा हूं। रोटा वायरस की वैक्सीन तुम्हारी, रोटा वायरस की वैक्सीन, चिकन पॉक्स की वैक्सीन, ओपीवी की वैक्सीन, इसके अलावा येलो फीवर की वैक्सीन, एमएमआर की वैक्सीन, ये सब लाइव वायरल वैक्सीन होती हैं। इसको याद करने की ट्रिक मैं हर बार तुम्हें बोलता हूं, बताया भी गया है कि इसकी जो ट्रिक होती है वह होता है वैसे राम चाचा और ये मोहन मुझे रुलाता है। क्लियर? इसके अलावा open school for blind, which level of prevention, tertiary rehabilitation का भाग होता है बेटा। स्कूल खोलना ब्लाइंड के लिए, डीफ के लिए, ये सब टर्सरी लेवल का प्रिवेंशन होता है। क्लियर? टाइफॉइड, इंजेक्शन वाली टाइफॉइड है ये, कोलेरा की वैक्सीन, प्लेग की वैक्सीन और पर्टुसिस की वैक्सीन, ये सब वैक्सीन बैक्टीरियल किल्ड वैक्सीन होती हैं।
इसके अलावा रेबीज की वैक्सीन, साल की वैक्सीन, इन्फ्लुएंजा की vaccine, hepatitis A, hepatitis B. इसके अलावा एक और याद रखना है, कोवैक्सीन, ये पिछली बार नॉर्सेट में पूछा गया था, कोवैक्सीन। ये सारी वैक्सीन कैसी होती हैं याद रखना है, किल्ड वायरल वैक्सीन होती है। कैसी है? Killed viral vaccine. Clear? Killed viral vaccine. तो ये सारी एग्जाम्पल मैंने दिए तुम्हें लाइव वैक्सीनों के और किल्ड वैक्सीनों के। लाइव में वायरल कौन सी और बैक्टीरियल कौन सी है, क्लियर। इसके बाद देखिएगा ये वैक्सीन के स्टोरेज के संबंध में वैक्सीनेशन में बहुत ज्यादा सवाल आते हैं, याद रखिएगा नॉर्सेट में। वैक्सीनेशन वाले टॉपिक को अच्छे से पढ़ना है। टी सीरीज की जो भी वैक्सीन होती है, टी सीरीज बोले तो जिनके नाम के आगे, जिनके नाम के पीछे, जिनके नाम के बीच में टी लगा हुआ हो, डीपीटी, टीटी, टाइफॉइड, ये सारी वैक्सीनें जो होती हैं, इन वैक्सीनों को कितने डिग्री तापमान पर स्टोर करते हैं? जवाब होगा दो से लेकर आठ डिग्री पर। सीधा सवाल भी आए कि बताओ तुम्हारी वैक्सीन कितने डिग्री पर स्टोर होती है, तुम्हारा जवाब होगा दो से आठ डिग्री सेल्सियस पर स्टोर कर देते हैं। क्लियर। लेकिन जब सवाल मिले deep freeze vaccine, deep freeze शब्द का मतलब है, फ्रीज शब्द आते ही समझ जाना है जिसका तापमान जीरो से कम होगा। जब तापमान शून्य से कम होता है तो हम उसे फ्रीज बोल देते हैं। क्लियर। तो डीप फ्रीज की वैक्सीन जो होती है उसमें ओपीवी और मीजल्स की वैक्सीन आती है। ओपीवी माइनस बीस डिग्री सेल्सियस पर स्टोर होता है, याद रखिएगा, और मीजल्स की वैक्सीन माइनस दस डिग्री पर स्टोर होती है। फ्रीज ड्राइड वैक्सीन, सूखी वैक्सीन कौन कौन सी होती है? तो बीसीजी की वैक्सीन, मीजल्स की वैक्सीन और येलो फीवर की वैक्सीन। इसके अलावा एक और याद रखना, जापानीज एंसेफेलाइटिस की वैक्सीन, इसका भी पाउडर होता है, जापानीज एंसेफेलाइटिस। ये सारी की सारी boy the love means BCG open yellow fever, boy the love means BCG OPV yellow fever, क्या कहना चाहते हो? चलिए, फ्रीज ड्राइड वैक्सीन जो होती है इसमें कौन कौन सी वैक्सीन आती है? बीसीजी, मीजल्स, येलो फीवर और जापानीज एंसेफेलाइटिस। क्लियर। आगे देखिएगा, इसके बाद नेक्स्ट मूव कर रहे हैं पॉइंट नंबर 26, ये आई गया यहीं पर। ओपीवी की वैक्सीन को कितने डिग्री पर स्टोर करते हैं? मैंने जैसा भी बताया माइनस बीस डिग्री सेल्सियस पर स्टोर कर लेंगे। बीसीजी की वैक्सीन जो है वो किसके साथ मिलाई जाती है? एनएस के साथ में, नॉर्मल सलाइन के साथ मिलाते हैं। और कब तक काम में लेते हैं? चार घंटे तक काम में लिया जाएगा। क्लियर। इसके अलावा मीजल्स की जो वैक्सीन है वो किसके साथ डिजोल्व करते हैं? तो डिस्टिल वाटर के साथ डिजोल्व करेंगे। और ये कब तक काम आएगा? ये भी चार घंटे मैक्सिमम है, लेकिन बेस्ट एक घंटे तक काम आता है। एक घंटे बेस्ट है। और मैक्सिमम कब तक काम में ले सकते हैं?
क्लियर? चलिएगा नेक्स्ट देखिएगा 26 पॉइंट, जापानीज एनसेफेलाइटिस। जापानीज एनसेफेलाइटिस जो होता है, जापानीज एनसेफेलाइटिस, ये जो वैक्सीन है इसको किसमें डिजोल्व करते हैं, क्योंकि पाउडर है डिजोल्व करना पड़ेगा। इसके अंदर 0.5 एम एल स्टेराइल वाटर के साथ आप डिजोल्व कर सकते हो, ये सिंगल डोज वाली है। और अगर मल्टीपल डोज आती है तो 2.5 एम एल फॉस्फेट बफर सैलाइन के साथ कर सकते हो। ये सवाल पीजीआई चंडीगढ़ स्टाफ नर्स में पूछा गया था। क्लियर? तो जापानीज एनसेफेलाइटिस को किसके साथ डिजोल्व करते हैं, स्टेराइल वाटर के साथ में, या फिर किसके साथ कर सकते हो तुम, फॉस्फेट बफर सैलाइन के साथ में कर सकते हो। क्लियर? इसके अलावा मोस्ट हीट सेंसिटिव वैक्सीन कौन सी होती है? मोस्ट हीट सेंसिटिव, सेंसिटिव शब्द का मतलब समझना है खराब हो जाना, खराब हो जाना। ऐसी वैक्सीन जो हीट से खराब हो जाती है वह हीट सेंसिटिव कहलाएगी। इसका मतलब ओपीवी की वैक्सीन होगी वो, क्योंकि सबसे कम तापमान पर यही रहती है। इसको ठंड पसंद है, गर्मी में नहीं रह पाएगी। मतलब ये ऐसे सोचो शिमला में रहने वाला प्राणी है, उसे राजस्थान पसंद नहीं आएगा, ये राजस्थान में आते ही गर्मी में परेशान हो जाना है। तो ओपीवी की, की जो वैक्सीन होती है वो कहाँ रहेगी, याद रखना है, यह आपका माइनस बीस पर रहती है, इसे गर्मी पसंद नहीं है, गर्मी में खराब हो जाएगी। अगर यही सवाल आता है मोस्ट हीट रेजिस्टेंट, ये सवाल बने हुए सारे, मोस्ट हीट रेजिस्टेंट वैक्सीन कौन सी होती है, जवाब होगा टीटी, टिटनस टॉक्सोइड। क्लियर? इसके अलावा मोस्ट कोल्ड सेंसिटिव कौन सी होगी, तो जवाब होगा डीपीटी। डीपीटी ऐसी है जिसको गर्मी पसंद है, ठंड पसंद नहीं है, क्योंकि अगर तुमने ठंड में इसे डाल दिया तो ये जम जाएगी और जमने के बाद ये खराब हो जाएगी। क्लियर? आगे देखिएगा नेक्स्ट 33, पॉइंट नंबर 33 देखिएगा, measles, BCG, rota virus, Japanese encephalitis vaccines not included in open vial policy. एक नई स्ट्रैटेजी है ओपन वाइल पॉलिसी 2011 में आई थी यह, और इसे रिवाइज कर दिया गया था 17 सितंबर 2015 को, बदलाव किया गया था इसमें। इस ओपन वाइल पॉलिसी में यह बताया जाता है कि जो वैक्सीन्स होती हैं इन वैक्सीनों को 28 दिन तक काम में ले सकते हो। कौन सी वैक्सीनों को? जो वैक्सीनें खराब नहीं हो रही हैं, लेकिन दो चीजों का उसमें भी ध्यान रखना है, एक्सपायर नहीं हुई होनी चाहिए और वीवीएम सही होना चाहिए। तो उनको आप 28 दिन तक काम में ले सकते हो। तो उसमें कौन कौन सी वैक्सीन जुड़ती है, तो ऐसा आएगा कि कौन सी जुड़ती है और कौन सी नहीं जुड़ती। तो जुड़ने के लिए देखो मीजल्स की वैक्सीन, बीसीजी की वैक्सीन, रोटा वायरस की वैक्सीन और जापानीज एनसेफेलाइटिस की वैक्सीन, इसे नहीं जोड़ा गया है उसके अंदर। किस किस को जोड़ते हैं?
ऐसी वैक्सीन जो ओपन वाइड पॉलिसी में जुड़ी हुई है, इसमें याद रखना है तुम्हें, जुड़ने वाली में ओपीवी को जोड़ा गया है, आईपीवी को जोड़ा गया है, तुम्हारी डीपीटी को जोड़ा गया है, तुम्हारी टीटी को जोड़ा गया है, इसको आजकल टीडी भी बोलने लगे हैं। इसके अलावा तुम्हारी हेपेटाइटिस बी वैक्सीन को जोड़ा गया है। ये सारी वैक्सीन इसमें आती है, ओपीवी, आईपीवी, डीपीटी, टीटी, टीडी, इसके अलावा पेंटावैलेंट, पेंटावैलेंट, इन वैक्सीनों को ओपन वाइल पॉलिसी में जोड़ा गया है। क्लियर? तो कौन से को जोड़ा गया और कौन से को नहीं जोड़ा गया ये याद रखिएगा। क्लियर? एक ये वीवीएम से लिया गया है क्वेश्चन, पिछले एग्जाम में वीवीएम की फुल फॉर्म भी आई थी बेटा, पहले NORCET में 2020 वाले में। वीवीएम की फुल फॉर्म क्या होती है? Vaccine vial monitor. अब सुनिएगा, जब वीवीएम का अंदर वाला स्क्वायर, मतलब इसमें गोले होते हैं अंदर और बाहर, जो अंदर वाला ऐसे होता है, ये अंदर वाला ये बाहर वाला, जब अंदर वाला स्क्वायर व्हाइट हो मतलब हल्का हो और बाहर वाला डार्क हो, तो उस समय वैक्सीन को क्या करेंगे? तो बोलेंगे यूजेबल। अंदर वाला सर्किल गहर हल्का, बाहर वाला सर्किल गहरा, वैक्सीन को काम में ले सकते हैं। क्लियर? दूसरा सुनिए, जब, जब ये देखो, ये सर्किल में अगर अंदर वाला सर्किल और बाहर वाला सर्किल दोनों मैच कर रहे हो, दोनों का कलर समान हो जाए, इसका मतलब आपको समझ जाना है वैक्सीन को क्या करना होगा, तुम्हें डिस्कार्ड करना होगा। क्लियर? इसके अलावा डीपीटी आपका अगर ऐसा पूछा जाए कि अंदर का कलर गहरा हो जाए और बाहर का कलर हल्का हो जाए तो भी क्या कर देंगे, डिस्कार्ड। तो एक चीज याद रखना है, जब अंदर से गोरा हो और बाहर से काला हो तभी काम में लेंगे वैक्सीन को, अदरवाइज काम में नहीं लेना होगा। अंदर वाला सर्किल लाइट हो, बाहर वाला डार्क हो, वैक्सीन यूजेबल है। दोनों कलर सेम हो जाएं, अंदर का कलर बाहर का कलर समान हो जाए, काम में नहीं आएगी। अंदर का कलर गहरा हो जाए, बाहर का कलर हल्का हो जाए तो भी काम में नहीं ली जाएगी। क्लियर? आगे देखिएगा, ये सिक्स किलर डिजीज वाले पोर्शन से लिया गया है। सिक्स किलर डिजीज, छह किलर डिजीज को याद करने की ट्रिक है डीपीटी और एमटीपी। जब शुरू शुरू में यूआईपी आया था, यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम, कब आया था यूआईपी? उन्नीस, उन्नीस नवंबर उन्नीस सौ पिचासी को, उन्नीस नवंबर उन्नीस सौ पिचासी को यूआईपी आया था, यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम। इस यूआईपी में जब ये आया तो छह किलर डिजीज पर मेन फोकस था, छह महामारियां। उसको याद करने का तरीका है डीपीटी और MTP, diphtheria, pertussis, tetanus, measles, TB और पोलियो। इन छह बीमारियों को हम सिक्स किलर डिजीज बोलते हैं, सिक्स किलर डिजीज बोला जाता है। और इन्हीं को बोलते हैं, ये जो सिक्स किलर डिजीज है, ये ईपीआई पे भी मेन फोकस इसी पे था और यूआईपी भी मेन फोकस इसी पे था। क्लियर? ईपीआई का मतलब expanded programme on immunisation. Clear? यह तुम्हारे 36 पॉइंट क्लियर हो गए।
अब कुछ एमसीक्यूज जो मैंने अभी तक पढ़ाए उनमें से मैं तुमसे पूछ रहा हूं, तुम्हें कमेंट करके उसका जवाब देना है। सुनिएगा, प्लेसेंटा को कौन से कलर कोड में डिस्पोज किया जाता है? जल्दी से जवाब देंगे। प्लेसेंटा को कौन से कलर कोड में डिस्पोज किया जाता है? कमेंट बॉक्स में जवाब आना चाहिए सभी का। प्लेसेंटा को, बहुत बढ़िया, ये कौन रेड बोल रहा है भाई? चलिएगा, बहुत सही, अधिकांश का जवाब सही है, इसका मतलब यू आर कंसंट्रेटेड, पढ़ाई पे तुम्हारा ध्यान है। एक और सवाल, क्वेश्चन नंबर सेकंड सुनिएगा, क्वेश्चन नंबर सेकंड सुनिएगा। सीट बेल्ट पहनना और हेलमेट पहनना कौन से लेवल का प्रिवेंशन है? सीट बेल्ट पहनना और हेलमेट लगाना कौन से लेवल का प्रिवेंशन है? सीट बेल्ट पहनना और हेलमेट लगाना कौन से लेवल का प्रिवेंशन है? किसने बोला सेकेंडरी? प्राइमोडियल भी कंफ्यूज हो रहे हो भाई। प्राइमरी जवाब होगा, जवाब क्या होगा? प्राइमरी। क्या जवाब होगा? प्राइमरी। क्लियर? चलिए नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिए, डीपीटी एमटीपी, ये सिक्स डिजीज जो होती हैं इन्हें सिक्स को वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीज के नाम से भी हम जानते हैं। क्लियर? चलिए आ जाइए आगे और पूछेंगे। क्वारंटाइन किस में आएगा? क्वारंटाइन प्राइमरी लेवल का प्रिवेंशन है। क्लियर? मिशन इंद्रधनुष कब स्टार्ट हुआ? तो 25 दिसंबर 2014 को स्टार्ट हुआ था और ये पांच साल तक के बच्चों को कवर करने के लिए आया था और इसका टारगेट था कि 2020 तक ये कारनामा कर देंगे। टारगेट 2020 तक रखा गया था। क्लियर? 2020 तक इसका टारगेट रखा गया था मिशन इंद्रधनुष का। पल्स पोलियो जो होता है, पल्स पोलियो को क्या बोलते हैं? ये कैंपेन होता है, कैंपेन, प्रोग्राम नहीं होता है। बहुत सारे लोग इसे प्रोग्राम बोलते हैं, याद रखिएगा पल्स पोलियो कैंपेन होता है। कब स्टार्ट हुआ? तो जवाब होगा उन्नीस सौ पिचानवे में। दो डोज लगी है, पहली डोज और दूसरी डोज। बहुत 25 दिसंबर 2014, बहुत बढ़िया, यस। आपका इंद्रधनुष 25 तारीख को स्टार्ट हुआ था दिसंबर 2014 के अंदर। नेक्स्ट देखिएगा, ये तुम्हारी पल्स पोलियो के संबंध में ही है। पल्स पोलियो जो होता है तुम्हारा, इसकी पहली डोज कब लगी? 9 दिसंबर उन्नीस सौ पचानवे को, और दूसरी डोज लगी है 20 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को। फर्स्ट डोज लगी है, पहली डोज दी गई कब? तो जवाब होगा 9 दिसंबर उन्नीस सौ पिचानवे। और दूसरी डोज कब दी गई? जवाब होगा 20 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को सेकंड डोज दी गई है। क्लियर? इसके अलावा नेक्स्ट देखिएगा, Bharat Kushwaha, concept RNA number one institute, thank you to trust on concept RNA. Gold, आपका जो कोल्ड चेन होता है, कोल्ड चेन का मतलब क्या होता है? तापमान को मेंटेन करना, कहां से कहां तक? तो जवाब होगा वैक्सीन के फॉर्मेशन से लेकर एडमिनिस्ट्रेशन तक। वैक्सीन जहां से बनती है वहां से लेकर जहां लगाई जाती है, एडमिनिस्टर किया जाता है, इसके बीच में वैक्सीन को, तापमान को मेंटेन करना। हर वैक्सीन का अलग अलग तापमान होता है, मैंने बोला है। कोल्ड चेन अभी तुम्हें समझाया उससे पहले कि दो से आठ डिग्री पर होती है टी सीरीज वाली वैक्सीन, और पोलियो वाली माइनस बीस पर, मीजल्स की माइनस दस पर। तो इनका तापमान मेंटेन करना आपको आना चाहिए। इसके अलावा एक विटामिन के, ये भी दिल्ली एम्स का सवाल है, विटामिन के का कितना डोज लगाते हैं? तो विटामिन के जो प्री टर्म बच्चे में लगता है वो पॉइंट पॉइंट फाइव एम जी लगता है, और जो टर्म बच्चे में लगाया जाता है वो वन एम जी लगाया जाता है। क्लियर? वन एम जी और पॉइंट फाइव एम जी। क्लियर? आगे देखिएगा, नेक्स्ट, नेक्स्ट देखिएगा, बीसीजी की जो तुम्हारी वैक्सीन है, बीसीजी की वैक्सीन जन्म के समय जब बीसीजी की वैक्सीन दी जाती है वो कितना एमएल और कौन से रूट से लगती है? पॉइंट फाइव एमएल इंट्राडर्मल रूट से दी जाएगी। क्लियर? इसके अलावा लेफ्ट अपर आर्म में ही लगाई जाती है, याद रखिएगा। क्यों लगाई जाती है? यूनिफॉर्मिटी के लिए। स्कार फॉर्मिंग वैक्सीन भी यही होती है, स्कार केवल एकमात्र वैक्सीन छोड़ती है, वह बीसीजी की वैक्सीन होती है। बीसीजी स्कार फॉर्मिंग वैक्सीन है, ये बीएचयू में पूछा गया सवाल है कि बताओ स्कार कब छोड़ती है, कितने समय पे? छह से लेकर बारह महीने पर स्कार छोड़ देती है। क्लियर? कुछ सवाल बीसीजी से रिलेटेड है। बीसीजी इंट्राडर्मल रूट से लग रही है, पॉइंट जीरो फाइव एम एल लगती है, यूनिफॉर्मिटी के लिए लगाई जाती है, स्कार फॉर्मिंग वैक्सीन होती है, स्कार छह से बारह महीने पर छह से बारह वीक पर छोड़ दिया जाता है। क्लियर? याद रखिएगा। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, जो बच्चे में आईएम साइड लगाई जाती है, बच्चे में आईएम इंजेक्शन तुम्हें वास्टस मसल में लगता है, लेकिन बच्चे के अंदर कौन सा जगह लगेगा तो याद रखिएगा, ये बहुत एग्जामों में रिपीट हुआ है। बच्चे की आईएम साइड होती है antero lateral aspect, antero lateral aspect of mid thigh, और मसल का नाम होता है वास्टस लेटरलिस मसल्स। नहीं, बच्चे में आईएम इंजेक्शन कौन सी मसल में लगता है? वास्टस लेटरलिस मसल में। याद रखिएगा बच्चे में यह ग्लूटियस मसल में नहीं लगेगा, वास्टस लेटरलिस में लगेगा। कितने समय तक यह लगता है? लगभग जवाब देना है बारह महीने तक लगभग वहीं लगेगा। क्लियर। रोटा वायरस के डोज रूट पूछा गया है। रोटा वायरस ओरल रूट से दिया जाता है, पांच ड्रॉप पिलाते हैं हम उसकी। कितनी ड्रॉप पिलाते हैं? लगभग पांच ड्रॉप। क्लियर। इसके अलावा देखिएगा मीजल्स की वैक्सीन को कब दिया जाता है? नौ महीने पर देते हैं। कौन से रूट से देते हैं और कितना देते हैं? पॉइंट फाइव एम एल दिया जाएगा, पॉइंट फाइव एम एल दिया जाता है और सब क्यूटेनियस रूट से देते हैं, सब क्यूटेनियस रूट से दिया जाता है। कौन सी वैक्सीन की बात कर रहा हूं? मीजल्स की वैक्सीन नौ महीने में देते हैं। किसके साथ देते हैं? विटामिन ए के साथ देते हैं, विटामिन ए के साथ दिया जाता है नौ महीने के ऊपर। Clear, along with vitamin A. बहुत बढ़िया सीपी धाकर जी, यही। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा, इसमें यह पूछा बोला गया कि वैक्सीनों को कब तक देना चाहिए अधिकतम। जैसे ये सवाल बन चुका है कि बीसीजी वैक्सीन को कब तक देना चाहिए? एक साल तक, एक साल तक बीसीजी की वैक्सीन को देते हैं। तो और कौन कौन सी वैक्सीन है? तो पीसीवी, पेंटावैलेंट, रोटा वायरस और एफआईपीवी, इन सभी वैक्सीनों को हम एक साल तक दे सकते हैं। मैक्सिमम समयावधि वन ईयर होगी इनकी। और ओपीवी वैक्सीन की जीरो डोज पंद्रह दिन तक दे सकते हैं। यह सवाल पूछा गया है आपका पीजीआई चंडीगढ़, आप पीजीआई चंडीगढ़ पीएचएन के अंदर पब्लिक हेल्थ नर्स के एग्जाम में दो हज़ार उन्नीस वाली में। हेपेटाइटिस बी जो है वह उसकी जो जीरो डोज है वो कब तक दे सकते हैं? चौबीस घंटे तक, जन्म के चौबीस घंटे तक दे सकते हो तुम। और ओपीवी फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पांच साल तक दे सकते हैं। मतलब ओपीवी की वैक्सीन कब तक दे सकते हो? पांच साल तक। क्लियर। इसके बाद देखिएगा, हाँ इसकी ट्रिक होती है रिप बेटा, क्लियर, आर आई पी, उससे याद कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिएगा, फर्स्ट डोज, ये मैं विटामिन ए की बात कर रहा हूं, ये सब किसकी बात कर रहा हूं? विटामिन ए की। विटामिन ए जो होता है तुम्हारा, इस विटामिन ए की डोज पे भी सवाल बनता है एग्जाम में। विटामिन ए की पहली डोज कितनी लाख इंटरनेशनल यूनिट होती है? तो एक लाख इंटरनेशनल यूनिट होती है। और एक के बाद जितनी भी लगाई जाएंगी, हेपेटाइटिस की कितनी डोज लगती है, किसकी बात कर रहे हो, एडल्ट में कि बच्चों में? सुनीता स्वामी जी किसमें पूछना चाहते हो? अगर एडल्ट में बात करते हो हेपेटाइटिस बी की तो तीन डोज लग रही है आजकल। हेपेटाइटिस की एडल्ट में जो डोज लगाई जा रही है जीरो, एक और छह महीने पर लगती है।
हेपेटाइटिस बी की। और बच्चों के अंदर बात करोगे आप चिल्ड्रन में, तो हेपेटाइटिस बी की एट बर्थ लगती है। उसके बाद में इसको पेंटावैलेंट में जोड़ दिया गया है, पेंटावैलेंट के रूप में जोड़ दिया गया है, और पेंटावैलेंट लग रही है छह, दस और चौदह वीक पर। क्लियर? तो ये आपकी बी हेपेटाइटिस बी की वैक्सीन है। हेपेटाइटिस बी की जो वैक्सीन एडल्ट में लग रही है जीरो, एक और छह पे लगती है, और बच्चे के अंदर एट बर्थ पर लगाई जाती है। इसके अलावा फिर उसके बाद छह वीक पर, दस वीक पर, चौदह वीक पर लगेगी, लेकिन वो हेपेटाइटिस बी की नहीं लग रही, पेंटावैलेंट की लग रही है। पेंटावैलेंट में हेपेटाइटिस बी शामिल हो गया है, उसी को मिलाया गया उसमें। क्लियर? चलिए नेक्स्ट देखिएगा, ये हम विटामिन ए की बात कर रहे थे। विटामिन ए की पहली डोज एक लाख इंटरनेशनल यूनिट, उसके बाद सारी डोज कितनी जाएंगी, तो जवाब होगा दो लाख इंटरनेशनल यूनिट, दो लाख इंटरनेशनल यूनिट। तो टोटल, टोटल कितनी हो गई, इसमें टोटल डोज कितनी लगती है, तो जवाब होगा टोटल डोज होती है नौ। टोटल डोज कितनी देते हैं, नौ, नौ बार पिलाते हैं। गैप कितना होता है, छह महीने का गैप रखा जाता है, छह महीने का गैप देके हम पिलाते हैं। और टोटल डोज कितनी जाती है, तो सत्रह लाख जाएंगी, सत्रह लाख इंटरनेशनल यूनिट टोटल चली जाती है। क्लियर? इसके अलावा ये बता दिया है इसमें छह महीने का गैप होता है। आगे देखिएगा नेक्स्ट, ये भी तुम्हारे इम्यूनिटी वाले पोर्शन से लिया गया है। जितने भी नेचुरल इन्फेक्शन होते हैं, आपको कोई बीमारी हुई, मीजल्स, मम्प्स, रुबेला, कोई भी, उससे जो इम्यूनिटी मिलती है वो कैसी होगी, तो ये सारे इन्फेक्शन भगवान करता है और एंटीजन बॉडी में जाता है, इसलिए नेचुरल होगा, एक्टिव होगा और इम्यूनिटी को प्रदान उसे करेगा। क्लियर? वैक्सीनेशन इज, जो भी टीकाकरण करते हैं, तो भाई वैक्सीन जो भी है वो हमने तो बनाई नहीं, आ, भगवान ने तो बनाई नहीं, मनुष्य ने बनाई है, ये सब आर्टिफिशियल होगा जो भी वैक्सीनेशन हम करते हैं, और एक्टिव होगा क्योंकि एंटीजन बॉडी में डाल रहे हो। क्लियर? रवि कुंभावती चरण स्पर्श, खुश रहो बेटा, नर्सिंग ऑफिसर बनने का सपना पूरा हो आपका। इम्यूनोग्लोबुलिन जी, आईजीजी जो होता है वह जो प्लेसेंटा के द्वारा ट्रांसफर हो रहा है, और आईजीए जो है वो ब्रेस्ट मिल्क के द्वारा ट्रांसफर हो रहा है माताजी से बच्चे में। ये कौन सा होता है? जवाब होगा नेचुरल है और पैसिव में जाएगा, नेचुरल पैसिव इम्यूनिटी का भाग होगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, ये सवाल भी बहुत जगह रिपीट हुआ है कि टीटी का जो टीटी नाम की जो वैक्सीन होती है ये हर्ड इम्यूनिटी प्रदान नहीं करती है। वह कौन सी वैक्सीन है जो हर्ड इम्यूनिटी प्रदान नहीं करती है? तो टीटी। और कौन सी बीमारी जो है इसे नहीं देती है? तो भी जवाब होगा टिटनस। टिटनस से हमें हर्ड इम्यूनिटी नहीं मिलती है। सबसे ज्यादा herd immunity, maximum herd immunity कौन प्रदान करता है? जवाब होगा मीजल्स, खसरा। मीजल्स एक बार होने के बाद दोबारा होने की संभावना नहीं होती, ना के बराबर, तो दोबारा नहीं होता है। सबसे ज्यादा हर्ड इम्यूनिटी प्रदान करता है मीजल्स, और सबसे कम यानी नहीं करता बिल्कुल, वह कौन सा होगा? तो जवाब होगा टीटी वाला। क्लियर? जब हम ये सवाल भी सुनिएगा, अगर किसी बच्चे के अंदर कोई भी व्यक्ति है उसमें आपको वैक्सीन लगानी है या इम्यूनोग्लोबुलिन लगानी है, इसका निर्धारण करेगा ये पॉइंट। मानो एक व्यक्ति आया तुम्हारे पास में, उसको इंजरी हो रखी है लेकिन लक्षण नहीं आ रहे टिटनस के, तो उसमें जो लगाया जाएगा वह क्या होगा? तो याद रखिएगा उस समय आप उसमें टिटनस टॉक्सोइड लगाओगे। लेकिन अगर लक्षण लेके आ रहा है एक्टिव टिटनस, मतलब एक व्यक्ति है जिसमें टिटनस के लक्षण आ रहे हैं, वह स्पाज में जा रहा है और अब तुम टिटनस टॉक्सोइड लगाओगे तो वह तो इम्यूनिटी बनाने में समय लगाएगा, तब तक तो वो मर जाएगा मरीज। तो जब लक्षणों के साथ मरीज आता है तो फिर उसमें इम्यूनोग्लोबुलिन लगानी होती है, और जब वुंड लेकर आता है लक्षण नहीं आ रहे तो उसमें टिटनस टॉक्सोइड लगाना होता है। तो याद रखिएगा जब एक्टिव टिटनस के साथ मरीज आता है तो तुम्हें इसमें इम्यूनोग्लोबुलिन लगानी है और एंटीटॉक्सिन लगाना होगा। और जब कभी भी तुम देख रहे हो कि व्यक्ति के अंदर क्या तुम्हें नजर आ रहा हो, आपका पर्सन जो आया है उस पर्सन में अगर वुंड वुंड है केवल, तो उसमें हम टिटनस टॉक्सोइड लगा देंगे। क्लियर? हुमोरल इम्यूनिटी, इम्यूनिटी में से लिया गया है। हुमोरल इम्यूनिटी जो होती है वह कैसी होती है? तो बोलना है antibody mediated immunity, antibody mediated immunity होता है। Clear? Ajay sir hello everyone, Ram Ram NITESH sir, Ram Ram Ajay sir. Clear? Humoral immunity antibody mediated immunity होती है। ये कौन सी होती है? Antibody mediated immunity. Clear? Cellular immunity, इसकी ट्रिक मैं बताऊंगा तुम्हें, इसको याद करना होता है आपकी एचबी से हीमोग्लोबिन और टीसी, यानी सेलुलर इम्यूनिटी टी लिम्फोसाइट से बनती है और हुमोरल इम्यूनिटी बी लिम्फोसाइट से बनती है। ट्रांसफर सर्टिफिकेट और दूसरा ये होता है तुम्हारा एचबी हीमोग्लोबिन, उसे हम इसे याद करते हैं। तो cellular immunity cell mediated immunity होती है और ह्यूमोरल इम्यूनिटी किससे बनती है? तो जवाब होगा बी लिम्फोसाइट से। एचबी याद रखना है तुम्हें, तो ह्यूमोरल इम्यूनिटी बी लिम्फोसाइट से बन रही है। और ह्यूमोरल इम्यूनिटी कैसी होती है? तो यह एंटीबॉडी मीडिएटेड होगा। और सेलुलर इम्यूनिटी कैसी होती है? जवाब होगा सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी। एचआईवी एड्स में कौन सी इम्यूनिटी कमजोर हो जाती है? ये सवाल बहुत बार रिपीट हुआ है, याद रखना है, सेलुलर इम्यूनिटी, क्योंकि सी डी फोर सेल घट जाती है उस समय। कौन सी सेल कम हो जाती है? C D four cell. HIV AIDS में सी डी फोर सेल कम हो जाती है। क्लियर?
याद रखिएगा, एड्स जो होता है उसमें सी डी फोर सेल की संख्या कम हो जाती है और यही वजह है कि यह एच आई वी एड्स में हमारी सेलुलर इम्यूनिटी कम देखी गई है, कमजोर हो जाती है। आगे देखिएगा next point number 64, cellular immunity जो तुम्हारी होती है, सेलुलर इम्यूनिटी जो तुम्हारी होती है, सेलुलर इम्यूनिटी, यह सेलुलर इम्यूनिटी, सेलुलर इम्यूनिटी जो तुम्हारी है, इस सेलुलर इम्यूनिटी के अंदर, सेलुलर इम्यूनिटी के अंदर किससे इसका प्रोडक्शन होगा? तो जवाब होगा टी लिम्फोसाइट से। किससे होता है? टी लिम्फोसाइट से। यह तुम्हारी इम्यूनिटी टी लिम्फोसाइट से बनती है। क्लियर? इसके अलावा antibody produced by B plasma cell, यह भी बहुत बार रिपीट हुआ है कि तुम्हारी एंटीबॉडी जो होती है वह किससे प्रोड्यूस हुई है, तो जवाब देना है तुम्हें ये किससे प्रोड्यूस होती है? बी प्लाज्मा सेल से। किससे होती है बेटा? बी प्लाज्मा सेल से। क्लियर है सारे पॉइंट्स? चलिएगा, ये कुछ अब हमने जो भी पॉइंट्स पढ़े हैं उनके टॉपिक मैं तुम्हें बता रहा हूं, और इन टॉपिकों को तुम्हें एक बार क्विज जो भी मैंने इस क्लास के अंदर इस GOLDEN POINTS में क्लियर किए हैं, याद रखिएगा। पहला पॉइंट ये आपका हेल्थ वाले चैप्टर से लिया गया है। हेल्थ वाले चैप्टर में से जो सवाल मोस्टली बनता है कम्युनिटी में, सुनते रहिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं मैं तुम्हें। क्लियर? हेल्थ के अंदर जो आपका, जब भी आप हेल्थ पढ़ोगे, हेल्थ में आपको स्टेप्स बताए, आपका ये देखने को मिलेगा कि हेल्थ के अंदर कौन-कौन से डायमेंशन शामिल किए गए हैं। ये सवाल हेल्थ वाले चैप्टर से यहां लिया गया है। दूसरा वाला है वैक्सीनेशन। वैक्सीनेशन, वैक्सीनेशन को मैंने पूरा कवर करने का प्रयास किया है, जो भी महत्वपूर्ण, क्योंकि सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण वैक्सीनेशन याद रखिएगा, जो NORCET 2021 गया था, NORCET 2021 में सबसे ज्यादा सवाल जो एग्जाम में आए हैं वह फैमिली प्लानिंग और वैक्सीनेशन पे थे। नेक्स्ट सेशन में हम फैमिली प्लानिंग को और कम्युनिकेबल डिजीज को डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी इसके अंदर मैंने डिस्कस किया है वैक्सीनेशन को पूरा। वैक्सीनेशन में जो भी छोटा सवाल बड़ा सवाल बनता है वो मैंने कवर करने का प्रयास किया है। कोविड वैक्सीनों को मैंने यहाँ शामिल नहीं किया क्योंकि कोविड वैक्सीनों का मेरा अलग से वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है, तुम उसे जरूर देख सकते हो, उसमें सारे मैंने ऑलरेडी पढ़ा रखे हैं, इसलिए मैंने रिपीट नहीं किया है क्योंकि वो ऑलरेडी मैं उसके बारे में बता चुका हूँ, उसे जरूर पढ़ना याद रखिएगा। सबसे महत्वपूर्ण वैक्सीनेशन में है कोविड वैक्सीनेशन। कोविड वैक्सीनेशन ये जरूर याद करके जाना, याद रखिएगा। कोविड वैक्सीनेशन बहुत महत्वपूर्ण है, ज्यादा सवाल बढ़ने की पूरी संभावना रखेगा। कोविड वैक्सीनेशन में कम से कम 3 से 4 एमसीक्यू तुम्हें जरूर मिलेंगे NORCET में, याद रखिए। उसको ढंग से पढ़ के जाना, कौन सा, कौन से लाइव है, कौन सी किल्ड है, कौन सी रिकम्बिनेंट है, कितना गैप से दे रहे हैं, कब कब आई है, ये चीजें जरूर पढ़ना है तुम्हें इसके अंदर से। क्लियर? इसके अलावा मैंने यहाँ डिस्कस किया है तुम्हारा वैक्सीनेशन के अलावा लेवल ऑफ प्रिवेंशन, क्योंकि लेवल ऑफ प्रिवेंशन से सवाल बनते हैं। Level of prevention, level of prevention को पूरा मैंने कवर करने का प्रयास किया सारे एग्जाम्पलों के सहित, तो आपको इसे पूरी डिटेल से पढ़ना है। क्लियर? इसके अलावा BMW, biomedical waste, biomedical waste, जो बायोमेडिकल वेस्ट होता है, बायोमेडिकल वेस्ट के अंदर biomedical waste should not be stored more than, biomedical waste should not be stored. Biomedical waste को स्टोर करने की, की अगर हम बात करें ट्रांसपोर्टेशन की, तो बायोमेडिकल वेस्ट का जो ट्रांसपोर्टेशन होता है, नॉर्मल वेस्ट अगर तुम्हारा है तो ये 48 घंटे में वेस्ट को ट्रांसपोर्ट कर देते हैं, और अगर कोविड का वेस्ट है ये तो इसे 12 आवर में हम ट्रांसपोर्ट कर देते हैं। क्लियर? बार बार चेंज कर दिया जाएगा। क्लियर? नेक्स्ट, बायोमेडिकल वेस्ट को मैंने पूरा कवर किया है तुम्हारे लिए। येलो कैटेगरी में क्या जाएगा, रेड कैटेगरी में क्या जाएगा, ये दोनों कैटेगरी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखना। येलो पे सवाल सबसे ज्यादा आता है, तो उसके तुम्हें जरूर याद रखना होगा। क्लियर? इसके अलावा नेक्स्ट देखिएगा, इसके अलावा मैंने कवर करने का प्रयास किया इम्यूनिटी को। किसको कवर करने का प्रयास किया है? इम्यूनिटी को। इम्यूनिटी जो तुम्हारी होती है, इम्यूनिटी जो है तुम्हारी, इम्यूनिटी जो है, ट्रिक बता दीजिएगा लाइव वैक्सीन और किल्ड वैक्सीन के, ठीक है अभी बताएँगे। क्लियर? इम्यूनिटी जो तुम्हारी होती है, इम्यूनिटी का पूरा विवरण मैंने दिया है कि कौन सी इम्यूनिटी कहां बनती है और कौन सी इम्यूनिटी कौन से एग्जाम्पल में शामिल की जाएगी। क्लियर? तो इम्यूनिटी वाला पोर्शन हमने यहाँ पूरा कवर करने का तुम्हारा प्रयास किया है। ये सारे ऐसे टॉपिक है जहां से एग्जाम में बहुत सारे सवाल बनते हैं। क्लियर? इसके अलावा भी फैमिली प्लानिंग और एक हमने डिस्कस किया है आपका इन्फेक्शन वाला, iceberg phenomena, iceberg phenomena, iceberg phenomena में आपका सबमर्ज्ड पोर्शन और फ्लोटिंग टिप वाला पोर्शन, ये हमने पूरा कवर किया है। इसके अलावा एक इंक्यूबेशन पीरियड बोले तो इसे इन्फेक्शियस साइकिल भी बोलते हैं, इन्फेक्शियस साइकिल। ये सारे वो पॉइंट है जो अति महत्वपूर्ण होते हैं, जैसे सवाल बनने की संभावना इसमें सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण वैक्सीनेशन है, याद रखिएगा। <coughs> वैक्सीनेशन सबसे महत्वपूर्ण होगा एग्जाम की पॉइंट ऑफ व्यू से। जब तुम एग्जाम देके आओगे मैं तुमसे मुलाकात करूंगा, याद रखना सबसे ज्यादा एमसीक्यू तुम्हारे इसी के अंदर देखने को मिलेंगे। चलिए लास्ट हम ट्रिकों के साथ खत्म करते हैं सेशन को। लाइव की और किल्ड की ट्रिक बता रहा हूं, लाइव वैक्सीन कौन सी और ट्रिक वैक्सीन की आ, कौन सी ट्रिक है, याद रखिएगा।
ट्रिक जमाना किसका है? ट्रिकों का, याद रखिए। सबसे पहले मैं लाइव की ट्रिक बता रहा हूं तुम्हें। बेटा बहुत तेज, बेटा बहुत तेज लिख लीजिएगा, बेटा बहुत तेज। बेटे का मतलब है bacterial live vaccine, bacterial live vaccine. बहुत तेज, बहुत का मतलब बी और तेज का मतलब टी। दो वैक्सीन है जो बैक्टीरियल लाइव होती हैं, दो वैक्सीन ऐसी है जो बैक्टीरियल लाइव है। पहली है बी बराबर बीसीजी और टी बराबर टाइफॉइड, टाइफॉइड ओरल वाली। ये दोनों वैक्सीनें बैक्टीरियल हैं। बेटा बहुत तेज, क्लियर। इसके अलावा देखिएगा नेक्स्ट तुम्हारा सेकंड है वायरल वाली, लाइव की बात कर रहा हूं, ये भी लाइव में वायरल वाली। वैसे राम चाचा, वैसे राम चाचा और ये मोहन, ये मोहन मुझे रुलाता है, मुझे रुलाता है। वैसे राम चाचा और ये मोहन मुझे रुलाता है। वैसे का मतलब ये वायरल लाइव है। आर बराबर रोटा वायरस, डायरिया के लिए दी जाती है ये। सी बराबर चिकन पॉक्स, सी बराबर चिकन पॉक्स, ओ बराबर ओपीवी, वाई बराबर yellow fever, yellow fever, M M R measles mumps rubella, M M R measles mumps rubella. Clear. बेटा बहुत तेज। दूसरा वैसे राम चाचा और ये मोहन मुझे रुलाता है। Clear. M M R measles mumps और रुबेला, मीजल्स मम्स और रुबेला, ये सारी कैसी हैं तुम्हारी? लाइव वैक्सीन है। चलो किल्ड भी देख लो। किल्ड वैक्सीन का पहला ट्रिक, अपने घर जाके मत बोलना पापा के सामने। वैसे राम चाचा, वैसे रा नहीं, किल्ड वाली है पहले बेटा तेरा चाचा पागल पापा, तेरा चाचा पागल पापा, बेटा तेरा चाचा पागल पापा। देखिएगा, बेटे का मतलब बैक्टीरियल, बैक्टीरियल किल्ड है। टी बराबर टाइफॉइड, ये टाइफॉइड इंजेक्शन वाली है। पहली वाली जो मैं, मैंने बात की थी वह कैसी थी, तो वह ओरल वाली थी, टाइप ओरल, ये टाइप इंजेक्शन वाली है। सी बराबर कोलेरा, हैजा, पी बराबर प्लेग और नेक्स्ट पी बराबर पर्टुसिस। तो याद करना होगा इसको, बेटा तेरा चाचा पागल पापा। सबसे लास्ट इसी किल्ड में वायरल वाली, किल्ड की वायरल की बात कर रहा हूं, इसको भी देखिएगा। वैसे रवि शर्मा, वैसे रवि शर्मा इंडियन होते हुए जापानीज, इंडियन होते हुए जापानीज चाइल्ड। देखिएगा, वैसे का मतलब वायरल किल्ड है ये। आर बराबर रेबीज, एस बराबर साल्क, साल्क आईपीवी को बोलते हैं, इंजेक्टेबल पोलियो वैक्सीन को। आई बराबर इन्फ्लुएंजा, आई बराबर इन्फ्लुएंजा, एच बराबर हेपेटाइटिस बी, हेपेटाइटिस बी, फिर एच बराबर हेपेटाइटिस ए और जे बराबर जापानीज एन्सेफेलाइटिस और सी बराबर, ये भी NORCET 2021 का सवाल है, Covaxin, Covaxin. Clear, this all comes into the killed vaccines. तो इसी के साथ में पार्ट फर्स्ट खत्म होता है, देखना ना भूलिएगा पार्ट सेकंड कल हम बात करेंगे, उसमें हम डिस्कस करेंगे फैमिली प्लानिंग को और इसके अलावा कम्युनिकेबल डिजीज वाले पोर्शन को। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।